जय हिंद प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से khortha king official पे। आइए आज हम लोग पढ़ने वाले हैं आंखिक गीत की आज 18वीं कविता हम लोग पढ़ने वाले हैं। इस कविता में हम लोग सीखने वाले हैं, जो भी सीखेंगे उसके बारे में तो चर्चा हम लोग करेंगे ही, लेकिन उसके पहले बता दें कि इस कविता का नाम है वो है आइझ हमर मने जागे। आइझ हमर मने जागे। दरअसल यह एक यथार्थवादी कविता है। यथार्थवादी कहने का अर्थ क्या है? यानी हमने उस घटना को अपने आंखों से देखा है, यानी जो जो बातें यहाँ पे किया गया है वो कहीं ना कहीं घटनाओं के बारे में चर्चा करते हैं कि ऐसे रियलिज्म, यथार्थवादी को इंग्लिश में कहा जाता है रियलिज्म, यानी वैसे वास्तविक घटनाओं से संबंधित हो उसी को हम लोग यथार्थवादी कहते हैं, है ना। रियलिज्म इसको कहा जाता है इंग्लिश में यथार्थवादी को। तो यह एक यथार्थवादी भाव की कविता है। आइए एक एक करके हम पूरी कविता को हम लोग समझते हैं, उसके बाद में आगे हम लोग चर्चा करेंगे। कहते हैं कि आज हमर मने जागे, कि आज हमर हमारा मन में जागा है परशुराम एक वाणी, कि परशुराम की वाणी आज जो वो हमारे मन में याद आ रहा है। शुद्ध करे धरती के ठानल जे ज्ञानी, शुद्ध करे धरती के ठानल जे ज्ञानी, जकर मुँहे वेद वाक्य जकर मुँहे पुराण, पीठे सरे भरल तून हाथे धनुक वान, डंडाए उ सामंतेक आगू, डंडाए उ सामंतेक आगू, कैसे खोवत मुँहे पानी। कहते हैं कि यहाँ पे कवि श्रीनिवास पांडे कहते हैं कि इस कविता में कि परशुराम की वाणी को याद कर, कर रहे हैं और कहते हैं कि वो कहते हैं कि परशुराम एक ज्ञानी थे, वेद वाक्य पुराण उनके मुंह में जो वो रहे वो भी धरती को शुद्ध रखने के लिए, यानी सामंत सामंती लोगों का, उन लोगों के अत्याचार को मिटाने के लिए उन्होंने भी जो वो धनुष और बाण धारण कर लिए। उन्होंने अपने वाणी को जो वो खाली नहीं जाने दिया और इस प्रकार से उन्होंने जो यहाँ पे कार्य जो वो यहाँ पे किया है। तो यहाँ पे वही कवि कहते हैं कि आज हमें जो वो परशुराम की उन उस वाणी के बारे में याद आ रहा है। अब ऐसा क्यों याद आ रहा है, ऐसी घटना कब क्यों हुई, अब यहाँ पे अगली पंक्ति में आपको चीजें समझ में आएगा। आगे यहाँ पे लिखते हैं कवि कि गोटे के पाले जे खेती करके भाई, अन्न पानी जग के दे अपने ना खाए। कि जो पूरे गोटे के पाले जे खेती करके भाई, कि जो पूरे दुनिया को चलाता हो, सबको खिलाता पिलाता हो, हाँ ना, जो सबको खिला पिला रहा हो, यहाँ पे किसानों के बारे में यहाँ पे चर्चित कर, यहाँ पे लिखते हैं कवि कि जो पूरी दुनिया को रोटी खिलाता है वो स्वयं भूखा रह करके काम करता है, तभी दूसरों को खिला पाता है। किसान जो दूसरे को सुख के लिए अपनी देह को जलाता है, है ना। आगे लिखते हैं, लोक खातिर महल बनवे सहे आपने रोदे रोद पानी, परे खातिर देहिक चाम झुलस जकर गेल। कि जो लोग जो लोग दूसरे के लिए महल बनाते हैं वो खुद पूरा धूप और पूरा बरसात जो वो अपने शरीर पर ले लेते हैं। परे खातिर देहिक चाम, कि दूसरे के लिए वो अपने शरीर का चमड़ा पूरा जला देते हैं, झुलस जकर गेल, पूरा झुलस जाता है, पूरा काला पड़ जाता है इस धूप में। तेल बिना माथा चूल असमय धोखा देल, प्राण प्रियक हांसी जकर भींजल आँखिक पानी। गोटे जीवन पेटेक पेछू दौड़त रहल हाय, छल प्रपंच के कहियो नाय भूलियो देल ठाव। करल सदा शांति रक्षा जे अबोध ज्ञानी, आयल हमर मने आज हमर मने जागल जागे परशुरामक वाणी। कहते कि जो पूरे देश को, है ना, जो सभी को पूरी दुनिया को रोटी खिलाता है वह स्वयं भूखा रहता है। जो अन्न पानी देता है, पूरे जग को देता है, वो अपने नहीं खा रहा है। लोगों के लिए जो महल बना रहा है वो खुद क्या है कि धूप और बरसात में अपना जी अपने शरीर पे पूरा अपना चमड़ा को पूरा जला ले रहा है, झुलस झुलस रहा है। तेल बिना माथा चूल, उसके शरीर का तेल के बिना उसका माथा का जो चूल यानी बाल, पूरा माथा का जो बाल है वो असमय धोखा देल, कि असमय में समय से पहले वो पूरा झड़ जाता है या हट जाता है। प्राण प्रिया का हांसी जकर भींजल आँखिक पानी, प्राण प्रियक हांसी जकर भींजल आँखिक पानी, गोटे जीवन पेटेक पेछू दौड़त रहल हाय। कि प्राण प्रियक हांसी जकर भींजल आँखिक पानी, कि जो प्राण प्रिया जो हमेशा हंसते रहती थी उसका आंख जो वो हमेशा भींजा रहा, किससे? लोर से यानी आंसुओं से भींगा रहा। गोटे जीवन यानी पूरा जीवन जो वो पेट के पीछे वो दौड़ते रह गए। छल प्रपंच के कहियो ना भूलियो दिल ठाव, कि वो छल प्रपंच से कभी सा, सामने ना ही उनसे मतलब था उनको, वो हमेशा छल और प्रपंच से काफ़ी दूर रहे, उसको कभी उन्होंने अपने जीवन पर स्थान नहीं दिया, अपने जीवन में कभी भी छल प्रपंच को, छल कपट को कभी स्थान नहीं दिया। ऐसे लोगों के साथ में ऐसी घटना होती है। करल सदा शांति रेखा, हमेशा जो वो शांति शांति बना करके और रक्षा करने के लिए जे अबोध ज्ञानी, करल सदा शांति रेखा, जो जिन्होंने हमेशा शांति की रक्षा की, जे अबोध ज्ञानी, जो अबोध ज्ञानी पूरे बहुत बड़े ज्ञाता थे, आइझ हमर मने जागे परशुराम एक वाणी, कि आज हमें जो वो ठीक उसी प्रकार से परशुराम की उस वाणी को याद आ रहा है जिन्होंने अपने कभी कह सकते हैं कि अपने कर्तव्य को पालन करने के लिए, अपने वाणी का, है ना, अपने वाणी को कह सकते हैं कि पूरा करने के लिए ऐसे चीज, ऐसे कार्य जो वो उन्होंने किया था। वो जो वो जो वो जा, जाने नहीं देते हैं, अपने वाणी को जो वो अपने प्रण को खाली नहीं जाने देते हैं। तो यहाँ पे दोनों से रिलेट करके यहाँ पे देखिए, पहला के क्या किसानों की स्थिति के बारे में, यहाँ पे मजदूरों की स्थिति के बारे में वर्णन करते हुए यहाँ पे जो वो कनेक्ट कर रहे हैं, कवि जी कहते हैं कि आज हमें जो वो कुछ इसी प्रकार से परशुराम की वाणी को लेकर के हमें आज जो वो आज याद आ रहा है इस कविता में, है ना। और उसी घटना को जोड़ते हुए यहाँ पे इस कविता में जो वो चर्चाएं की गई है। तो उम्मीद करते हैं कि ये पूरी कविता आपने अच्छे से समझ लिया होगा, है ना। तो इस प्रकार से इस कविता में ये सारी बातें जो वो चर्चाएं की गई है। कैसे कैसे प्रश्न यहाँ से पूछे जाएंगे आपके परीक्षा में। तो पहला सवाल बनेगा कि आइझ हमर मने जागे ककर लिखल कविता लागे, तो यह जो वो पानुरी जी के द्वारा लिखा गया कविता है। किस कविता किताब में छपी हुई है, तो आंखिक गीत किताब में छपी हुई यह कविता है। इसके अलावा कुछ कठिन शब्दावलियों से सब प्रश्न बन सकता है, या तो यह सवाल बन सकता है कि आइझ हमर मने जागे में कौन ज्ञानी के चर्चा कर आयल है, है ना, कौन ज्ञानी के या वेद पुरुष के चर्चा आयल है। तो यहाँ पे परशुराम के बारे में यहाँ पे चर्चा जो वो किया गया है। और सवाल बन सकता है कि यहाँ पे किनको समर्पित यह कविता है, यह किस भाव की यह कविता है, तो यह यथार्थवादी भाव की यह कविता है। और यह किसानों को समर्पित पूर्ण रूप से यह कविता जो वो उन्हीं के ऊपर में लिखा गया यह एक यथार्थवादी कविता है। तो ऐसे किसी भी तरह से चीज़ों को आप चाहे तो आप खुद से यहाँ से सवाल जो वो तैयार कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि सवाल बनाना कोई बहुत बड़ा कठिन चीज़ नहीं है, आपको केवल चीज़ों को समझने के लिए आना चाहिए। अगर आपने अच्छे से एक बार पूरी कविता को समझ लिया है तो सवाल कैसे भी निर्माण किया जाएगा आप आसानी से उसका आंसर कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ से कविता से तो पूरा आपको अच्छे से समझ में आ गया है। इसके अलावे कुछ ग्रामेटिकल सवाल बनाया जाता है, जैसे यहाँ पे कारक से सवाल बनाता है, कारक हो गया, समास हो गया, कुछ ऐसे शब्दावली उठाएंगे जो कि कारक से जुड़ा हुआ हो, या तो सामासिक पद हो, है ना, सामासिक शब्द हो, या तो कुछ ऐसे और भी कुछ ऐसे शब्दावली होते हैं जो कि क्रिया विशेषण हो, विशेषणवाची शब्द हो, सर्वनामवाची शब्द हो, संज्ञावाची शब्द हो, कुछ ऐसे शब्दों से भी प्रश्न जो वो घुमा फिरा करके जोड़ करके प्रश्न जो वो यहाँ से भी पूछ लिया जाता है। तो अगर ग्रामेटिकल पोर्शन अगर आपका अच्छा है, चीज़ों को अगर आप अच्छे से रिलेट कर पाते हैं और पूरी कविता को अगर आपने अच्छे से ध्यान से पढ़ लिया है, तो इसके अलावा कविता से कहीं भी सवाल छूटने का कोई चांसेस है ही नहीं। आप आसानी से सारे प्रश्नों के जवाब आप अच्छे से कर लेंगे। चलिए मिलते हैं अगली कविता में। इसकी उन्नीसवीं कविता हम लोग आगे पढ़ेंगे। उम्मीद करते हैं कि आपने अच्छे से इस कविता को समझा होगा। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का हमारे साथ अंत तक जुड़े रहने के लिए। अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ ही साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि जब भी कोई वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास चला जाए और आप आसानी से आगे के सारे वीडियोस का बेनिफिट्स उठा सकेंगे। साथ ही साथ में अपने दोस्तों के साथ में शेयर भी कर दें, अगर अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक भी कर दें।